सब्सक्राइब कीजिए GyanOK चैनल को और गवर्नमेंट जॉब्स, गवर्नमेंट स्कीम और रिजल्ट से रिलेटेड अपडेट का नोटिफिकेशन पाएँ सबसे पहले और सबसे तेज।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GyanOK में। तो दोस्तों, नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड क्या है, जिसको कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेट्रो के लिए लॉन्च किया है। इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड के बारे में देने वाले हैं। तो दोस्तों, जो पीएम मोदी ने आज मेट्रो में मोबिलिटी कार्ड की शुरुआत की है, इसके बारे में सब कुछ जान लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज से दिल्ली मेट्रो यानी डी एम आर सी के एयरपोर्ट लाइन्स पर नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड की शुरुआत कर ली है, उसे लॉन्च कर लिया है। तो दोस्तों, ये कार्ड क्या है, किस काम में आता है, इस बारे में पूरा हम आपको बता देते हैं। तो जो आपका जो दिल्ली मेट्रो है, इसके लिए जो एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन है, इसमें ये कार्ड शुरू कर दिया गया है मेट्रो के लिए। अब आपको इसके लिए टिकट खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आप जो ये मोबिलिटी कार्ड है, इसके माध्यम से टिकट खरीद सकते हैं, डायरेक्ट एंट्री कर सकते हैं, जैसे कि आपका मेट्रो कार्ड होता है। तो ये मोबिलिटी कार्ड क्या होता है? मोबिलिटी कार्ड किसी भी बैंक का डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड की तरह ही काम आता है। आप इससे ए टी एम से पैसे निकाल सकते हैं, ख़रीदारी कर सकते हैं, या फिर जैसे कि दिल्ली मेट्रो में ये शुरू हो चुका है, तो दिल्ली मेट्रो में आप बिना टो, टोकन के या बिना टिकट के जो आप ख़रीदते हैं, या फिर बिना जो आपका मेट्रो कार्ड होता है उसके आप मेट्रो में जा सकते हैं, आ जा सकते हैं इस कार्ड की सहायता से। तो इस तरह का कुछ ये कार्ड है और पूरी जानकारी इसके बारे में आपको बता देते हैं। जो नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड है, भारत सरकार के आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा ये डिजाइन है और एक इंटर ऑपरेटिव ट्रांसपोर्ट कार्ड ये है। ये पहली बार चार मार्च दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया गया था और इसे एक ट्रांसपोर्ट कार्ड के रूप में विकसित किया गया है। इसे इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि आगे जाके भविष्य में यात्री इस कार्ड के जरिए किसी भी माध्यम का जो यात्रा का भुगतान कर सकें और इसके ज़रिए जो नेशनल हाईवेज़ होते हैं उन पे टोल टैक्स का भुगतान भी आप कर सकते हैं। दिल्ली मेट्रो का जो एंट्री गेट है वगैरह, जो जहां अभी इसे लागू किया गया है, तो एंट्री गेट वगैरह पे भी इस कार्ड के लिए जो है कुछ बदलाव किए गए हैं। अब जो है जो आपका जो ये नेशनल मोबिलिटी कार्ड है, इसका इस्तेमाल आप दिल्ली मेट्रो में कर सकते हैं। टोकन आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही आप इस कार्ड को ए टी एम कार्ड की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं और जो आपका ए टी एम कार्ड होता है पैसे वगैरह निकालने के लिए, इस कार्ड की सहायता से आप पैसे भी निकाल सकते हैं। इसे आप डेबिट कार्ड के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ए टी एम कार्ड के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेट्रो की जो और लाइनें हैं या जो देश भर में जो मेट्रो हैं, सभी मेट्रो में धीरे धीरे इसे आगे शुरू किया जाएगा और दिल्ली की सभी जो मेट्रो लाइन्स हैं सभी में इसे शुरू किया जाएगा। इस कार्ड के फ़ायदे क्या हैं, फ़ायदे आपको बता देते हैं। जो केंद्रीय शहरी आवास और जो केंद्रीय शहरी आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने ये नेशनल मोबिलिटी कार्ड लॉन्च किया है, इसको one nation one card के तौर पे विकसित किया गया है और ये एक कॉन्टैक्टलेस ए टी एम card की तरह काम करेगा। इसके साथ आप यात्रा के बदले चुकाने वाला किराया भी इसे दे सकते हैं, ए टी एम मशीन से पैसे निकाल सकते हैं। जैसे कि आपको बताया, कहीं खरीदारी करते हैं, शॉपिंग करते हैं मॉल वगैरह में, तो इसी कार्ड की सहायता से आप पेमेंट भी कर सकते हैं। रेस्टोरेंट में अगर आप खाना खाते हैं, होटल में आप रुकते हैं, तो इसी कार्ड से आप उसकी पेमेंट भी कर सकते हैं। आपको अलग अलग कार्ड रखने की ज़रूरत नहीं है हर चीज़ के लिए। जैसे कि मेट्रो कार्ड अलग होता है और आपका एयरपोर्ट पर अलग कार्ड बनता है, एयरपोर्ट के लिए शॉपिंग के लिए अलग कार्ड बनता है, तो उसके लिए आप अलग अलग कार्ड बनाने की आपको ज़रूरत नहीं है। इस कार्ड की सहायता से आप जो आपके सारे कार्ड हैं इसी कार्ड में आप मर्ज कर सकते हैं। और देश के लगभग जो सभी प्राइवेट बैंक हैं और कुछ नेशनल बैंक हैं, वहाँ आपको ये नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड आपको मिल जाएगा। और जो अब जो नए जो A T M card, debit card जो मिल रहे हैं, वो आपको national common mobility card feature वाले कार्ड ही मिल रहे हैं। यानी कि अब आप जो आपका ए टी एम कार्ड है अपने बैंक से इस नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड से आप उसे बदलवा सकते हैं, क्योंकि ये कुछ कुछ बैंकों में जो है मिलने लग गया है। तो फ़िलहाल अभी ये जो कार्ड है पच्चीस बैंकों में उपलब्ध है और इस कार्ड को बढ़ावा देने के लिए काफ़ी कैशबैक भी इसमें मिल रहा है। पाँच से दस परसेंट बहुत जगह इसमें कैश मिल रहा है। जैसे कि इस कार्ड को यूज करने के बाद आपको जो कैशबैक इसमें मिल रहा है। तो दोस्तों ये नेशनल मोबिलिटी कार्ड क्या है, इस बारे में आपने पूरी जानकारी देख ली है। और इस बारे में और जानकारी पाने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपके लिए एक लिंक दिया है। इस लिंक के माध्यम से आप इस कार्ड के बारे में, नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड के बारे में पूरी जानकारी देख सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी लोगों ने इस वीडियो में देखा कि नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड क्या है और किस काम में आएगा और ये कब बना था, इस बारे में पूरी जानकारी हमने इस वीडियो में बता दी है। और नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड से रिलेटेड अगर आपको कुछ क्वेश्चन पूछना है, कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इसी तरह की जानकारी के लिए दोस्तों आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह की एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।